नमस्कार दोस्तों तो आज बात करेंगे कार के हाई माउंटेड स्टॉप लैंप यानी कि इसे थर्ड ब्रेक लाइट भी कहा जाता है, उनके बारे में। हमें क्या करना है, इसका यहाँ पर कवर लगा होता है, इसको किसी पतले तार की हेल्प से हमें निकाल लेना। आप तार को मोड़ लेंगे, थोड़ा सा वो निकल जाएगा, एक बार में ना निकले कोई बात नहीं, दो तीन बार ट्राई करें वो निकल जाएगा। थोड़ा सॉफ्टली करें उसे वरना वो टूट जाएगा। वो कवर टूट जाएगा तो अंदर के जो स्क्रूज़ होते हैं उनमें रस्टिंग हो जाती है। मैं भी आगे आपको दिखाऊंगा। ये रिमूव करने के बाद हमें इसके स्क्रूज़ रिमूव कर लेने दोनों साइड के। इसमें आप देख रहे होंगे हल्की हल्की रस्टिंग हो रही है। ये रस्टिंग का रीज़न ये है कि इसमें जो कवर दिया है वहाँ से थोड़ा बहुत पानी इसमें चले जाता होगा, इस वजह से इनमें रस्टिंग हो जाती है। तो उसका भी सोल्यूशन मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो अब हमें सबसे पहले इन स्क्रूज़ को हटा लेना है। स्क्रूज हटाने के बाद जो हमारे जो असेंबली है लाइट की, ये बाहर आ जाएगी। इसमें आप थोड़ा रस्टिंग देख रहे होंगे स्क्रू पर, तो यही मैं आपसे कह रहा था कि कवर दिया होता है, वहाँ से थोड़ा बहुत पानी इसमें अगर चले जाए तो इसमें नमी रह जाती है, तो इस वजह से उसमें रस्टिंग हो जाती है। तो अब हमें ये लाइट असेंबली हटा लेनी है। यहाँ पर एक कपलर लगा होता है, वहाँ से उसको डिस्कनेक्ट करके और साथ ही में दो स्क्रू इसके पीछे और होते हैं, उनको हमें हटा लेना है। यहाँ पर दो स्क्रूज लगे होते हैं, इनको भी रिमूव कर लेना हमें। इनको खोलने के बाद ये जो लाइट की असेंबली है ये पूरी हट जाएगी। आसान है, इसमें कुछ ऐसा नहीं है। इसमें आप देख पा रहे होंगे इसमें काफ़ी गंदा हुआ है, डस्ट लगी है, तो हमें इसको पूरा क्लीन कर लेना है। तो ये अलग दो पार्ट में डिवाइड नहीं होती है और हमें करनी भी नहीं है अगर हो भी जाती है, क्योंकि देखिए पुरानी लाइट है, इसका इससे क्या होगा, ब्रेक हो जाएगी आसानी से, तो इसको हमें रिमूव करने से बचना चाहिए। तो क्या करते हैं, अब हम इसको पूरा क्लीन कर लेते हैं। क्लीन करने के लिए सिंपली आपको डिटर्जेंट लेना है, उसमें आपको पानी लेना है थोड़ा सा, बस इसको क्लीन कर लेना है। बाद में सुखा लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है, बिना सुखाए इसको नहीं करेंगे, अदरवाइज अंदर शॉर्ट सर्किट के चांसेस रहते हैं। तो इसको पहले हमें अच्छे से पूरा क्लीन कर लेना है बाहर बाहर से। और मेन जो इसमें जितनी भी डस्ट लगी होती है वो अंदर की तरफ से होती है, जिसमें क्रोम होता है वहाँ पर होती है, तो उसको भी साफ़ करने का मैं तरीका आपको बताऊंगा। तो इसको मैं पहले सारा का सारा क्लीन कर लेना है ब्रश से, जितना भी हो सके बाहर की तरफ से, बाहर की लेयर में जितनी भी सारी डस्ट अटकी हुई है, क्योंकि ये चीज़ क्लीन नहीं होती है। तो बल्ब तो चेंज हमें करना ही है, लेकिन क्लीन भी कर लें तो ज़्यादा अच्छा दिखेगी। तो बाहर से क्लीन करने के बाद अब हमें करना है इसको अंदर से क्लीन। उसमें आपको क्या करना है, कपड़ा लेना है, कपड़े को इसके अंदर ऐसे इंसर्ट करना है जिससे कि इसकी जो अंदर का पार्ट है वो क्लीन हो जाए। जैसे मैंने आपको बोला, इसको खोलना थोड़ा टफ है, अगर खोलेंगे तो ब्रेक हो जाती है, पुराने प्लास्टिक होता है ब्रेक हो जाता है, चटक जाता है, तो इससे बचना चाहिए। तो इसको जितना हो सके ऐसे ही क्लीन करने की कोशिश करेंगे। मेन अभी जो अंदर इसमें क्रोम लगा होता है उसमें ज़्यादा जितनी भी गंदगी सारी इकट्ठी हो जाती है, बस उसको हमें क्लीन करना है किसी भी तरीके से। जितना क्लीन हो जाए हो जाएगा, और पानी की वजह, पानी की हेल्प से क्लीन हम उसको सारा का सारा कर लेंगे। तो जितना हो सके बाकी ब्रश की हेल्प से इसको क्लीन कर लेते हैं, जितना हो सके उतना। इन सारे जितने भी ये जो बल्ब के होल्स हैं इनमें हमें ब्रश डाल के अच्छे से इसको घुमाकर इस तरीके से क्लीन कर लेना है।
उसके बाद हमें क्या करना है, जो इसकी याली लेयर है जहाँ पर दो पार्ट इसके चिपके होते हैं तो वहाँ पर थोड़ा बहुत गैप रह जाता है, तो वहाँ से हमको थोड़ा सा पानी प्रेशर में डाल लेना। उससे क्या होगा, जितना भी कोने कोने में इसका अटका हुआ जितना भी गंदगी होगी वो सारी की सारी इससे क्लीन हो जाएगी। बाकी पूरी तरीके से नहीं होगी, पर थोड़ा बहुत पानी इसमें अंदर जाता है, जो ये वाला स्क्रू वाला होल है इससे भी हमको डाल लेना है। थोड़ा प्रेशर में पानी डालेंगे तो जितना कॉर्नर्स पे जो अंदर की तरफ से गंदगी अटकी होती है वो क्लीन हो जाएगी। आप देख रहे होंगे इसमें पानी के बबल्स देख रहे होंगे, वो कॉर्नर पर जा रहे हैं और इसमें जितना भी अटका हुआ है कॉर्नर पे वही मेन है, क्योंकि देखिए बीच का सारा क्लीन हो गया है, मेन जो है वो कॉर्नर्स पे अटका हुआ है। तो अब हमें क्या करना है, इसमें टेप टेपिंग कर लेनी है। मैं इसमें कर रहा हूँ, आप ज़रूरी नहीं कि ऐसे ही करें। टेपिंग करने के बाद हमें क्या करना है, एक जगह पे इसका एक होल छोड़ देना है जहाँ से हम इसमें अंदर पानी डालेंगे। तो अब क्या करना है, हमें इसमें इसके अंदर पानी डाल देना है। पानी डालने के बाद मैं भी आपको आगे दिखाता हूँ। पहले इसमें पानी डाल देते हैं थोड़ा, किसी भी उससे भी डालें आप, डिटर्जेंट डालें, पानी डालें, कुछ भी डालें, वो कोई अभी मैटर नहीं करता। मेन चीज़ है जो अंदर है इसमें अब जो प्रोसेस होगी। अब क्या करना है, हमें इस लाइट को ऐसे शेक कर लेना है, इस तरीके से सेक कर लेंगे जिससे कि जो हमने पानी डाला है, देखिए टेप ने उसको कवर करा, कहीं से निकलेगा नहीं और बाकी पानी कॉर्नर्स पे पहुंचेगा। कॉर्नर्स कॉर्नर तो इस तरह से पानी कॉर्नर में पहुंचेगा, कॉर्नर पे पहुंचेगा तो जितनी भी आपको इसमें जो डस्ट कलेक्ट हुई दिख रही है, जितना भी इतने टाइम से कलेक्ट हुई है, वो सारी की सारी इससे निकल जाएगी। तो इसको कुछ इस तरीके से हमें सेक करते रहना है। जितना हम सेक करेंगे, देखिए इस लाइट को आप ऊपर नीचे फ्लिप करेंगे तो वो जितना भी है वो जितना भी कॉर्नर पर अटका हुआ है वो सारा का सारा जितना भी डस्ट अटकी हुई है वो निकल जाएगी। अब हमें क्या करना है, जो इसके जो कवर हैं, जो इसके स्क्रू के कवर्स होते हैं, उनको भी क्लीन करना है। जितनी लाइट हमें क्लीन कर लेनी है और इस तरीके से हमें जो कपड़ा है उसको इसके अंदर डालना है कुछ इस तरीके से, और इसको क्या करना है, राउंड राउंड मतलब घुमाना है जिससे अंदर का जो इसका पार्ट है वो क्लीन हो जाए और फिर इसको बाहर निकाल लेना है। कुछ इस तरीके से क्लीन होगी। ये मेरा एक तरीका था साफ़ करने का। और बाकी इसके बाद जो इसकी जो असेंबली है जिसमें बल्ब होल्डर है, बाकी जो उसकी असेंबली है, इसको हमें क्लीन करना है, लेकिन इसे हम पानी से क्लीन नहीं करेंगे, अदरवाइज सुखाना पड़ेगा। तो इसको हमें सिंपली ब्रश या किसी कपड़े की हेल्प से सारा का सारा क्लीन कर लेना है। और इसके बाद जो इसमें जो इसके होल्डर होते हैं, होल्डर क्या होते हैं, उनमें भी कार्बन आ जाता है, तो उनको क्या करना है, किसी स्क्रू स्क्रू ड्राइवर की टिप से उनको या फिर कोई सैंड पेपर से उन्हें हल्का हल्का हमें जितना हो सके उतना मतलब साफ़ कर लेना है, जिससे कि इसमें जितना भी कार्बन होगा वो क्लीन हो जाए। अब मैं बात कर रहा था आपसे स्क्रूज़ की। स्क्रूज़ को भी हमें थोड़ा घीस लेना है सैंड पेपर की हेल्प से, ताकि जो इसमें जितनी भी रस्ट होगी रस्ट निकल जाए। उसके बाद ये रस्ट के ऊपर पेंट का एक कोट कर देंगे। तो पहले इनको सैंड पेपर की हेल्प से इनकी जो घीस लेते हैं। तो ये अब सब कुछ होने के बाद अब हमें वापस से इसमें बल्ब डालने हैं। तो बल्ब इसमें चार बल्ब लगते हैं यहाँ पर।
तो ये मैं चार बल्ब लाया हूँ, मैं जेन्युइन बल्ब लाया हूँ जो कंपनी के आते हैं। तो आप कोई भी यूज़ कर लें, इसमें ऐसा कुछ ही नहीं होता। चार बल्ब लगते हैं, कैसे भी आप लगा सकते हैं। तो इनमें आपको रेट दिख रहा होगा। तो अब हमें इनको लगा लेना जो कि बहुत आसान है लगाने में, ऐसा कुछ नहीं। बट बस एक चीज़ होती है इसमें कि वो जो होल्डर होते हैं वो थोड़ा ढीले हो जाते हैं, तो उनको हमें क्या करना होता है, किसी भी प्लायर की हेल्प से उनको थोड़ा टाइट कर लेना होता है, जिससे कि बल्ब ना निकले। तो ये देखिए, अगर इसमें बल्ब आसानी से चलेगी, ये वाला जो होल्डर है ये ढीला नहीं है, बल्ब बस बैठ गया। जो दूसरा वाला देखिए ये थोड़ा ढीला है, बल्ब बिल्कुल ढीला है। तो इसको क्या करना है, किसी वाला देखिए ये थोड़ा ढीला है, बल्ब बिल्कुल ढीला है। तो इसको क्या करना है, किसी प्लायर की हेल्प से इसको, जो इसके होल्डर हैं, इसको दोनों टिप को हमें प्रेस कर लेना है। ध्यान रखिए पुराने हो जाता है, ज़्यादा हमें ताकत नहीं लगानी है, अदरवाइज़ टूट जाएगा। हल्का हल्का इसको हमें प्रेस कर लेना है जिससे कि बल्ब आसानी से इसमें बैठ जाए, कुछ इस तरीके से। और भी जितने सारे के सारे अगर ढीले हैं तो आपको टाइट कर लेना है, फालतू में नहीं करना है, वो टूट जाएगा वरना। बस इतना इतना करना, बाकी सारे के सारे इसमें बल्ब इसमें इंसर्ट कर लेने हैं। तो ये चारों बल्ब इंसर्ट हो जाएं, उसके बाद क्या करना है, जो इसके जो कवर है, लाइट का कवर, वो हमें लगा लेना है। बहुत आसान है, जैसे निकाला था वैसे लग जाएगा, इसमें ऐसा कुछ ही नहीं है। बस मैंने तो आपके साथ इसलिए शेयर किया ताकि इसको अच्छे से क्लीन कर लें, बाकी और कुछ ही नहीं है। बल्ब चेंज करना, क्लीन करना, और बाकी इसमें ऐसा कुछ है नहीं। बट देखिए क्या होता है, अगर हम सिंपली बल्ब चेंज करते थे, लाइट अंदर से गंदी रहती, अब इसे हमें कस लेना है तो लाइट गंदी रहती तो अच्छा नहीं लगता। तो अब है अपनी चीज़ें तो कर लेना चाहिए, थोड़ा एक सेल्फ सेटिस्फिकेशन मिलती है। उसके बाद क्या करना है, कपलर को लगा के लाइट को उसकी जगह पे वापस फिट कर लेना है। बहुत आसान है, कुछ नहीं, जैसे निकाला था वैसे वैसे से फिट हो जाएगी। फिर दोनों साइड के स्क्रू लगा लेने हैं हमें, इन स्क्रूज को टाइट कर लेना है। और स्क्रू टाइट हो जाने के बाद हमें क्या करना है, थोड़ा सा पेंट लेना है, कोई सा भी कलर का चलेगा क्योंकि ये तो अंदर कवर हो जाएगा। तो दोनों जो इसके एंड हैं उन पर हमें लगा लेना है। इससे क्या होगा, जितनी भी रस्टिंग होगी वो उससे थोड़ा बच जाएंगे। और इसके बाद हमें क्या करना है, कोई सिलिकॉन मतलब ऐसा कुछ भी रबर गैस्केट आपको लेनी है, इनको लगा लेना है इनके कवर पे। कवर पे लगाने से क्या होगा, जितना भी उनके बीच में गैप रह जाता है, जहाँ से भी नमी या पानी जो भी होगा इसके अंदर जाता है वो नहीं जाएगा, और जो अंदर के जो स्क्रूज़ होते हैं उनमें रस्टिंग नहीं होगी। तो इनको अच्छे से लगा लेना है हमें, जितनी भी लिक्विड गैस्केट मतलब जितनी भी ये गैस्केट रबर गैस्केट है वो लगा लेंगे। उसके बाद क्या करना है, मेन चीज़ हमें कोई भी आपको थोड़ा सा टेप लेना है, पहले आपको ये लगा लेना है, फिर क्या करना है, दोनों साइड के लग जाएंगे, दोनों साइड में आपको ये प्रोसेस फॉलो करनी है, रबर गैस्केट लगा लेनी है। जो वो क्या होगा ना, पानी जब बारिश आएगी तो पानी इसके अंदर डायरेक्टली जाने से बचा लेगा, मतलब काफ़ी हद तक ये बचा लेगा। लेकिन उसके बाद क्या करना है, आप करना चाहें तो कर सकते हैं, मैं तो एक्स्ट्रा ऐसे ही कर रहा हूँ, बट कर लेंगे, अच्छी चीज़ है। थोड़ा सा टेप लगा लें दोनों साइड से, जिसके पूरा ये अच्छे से कवर हो जाए। तो तो ये सब हमारा हो गया है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको Video पसंद आएगी, पसंद आई तो लाइक शेयर और subscribe जरूर कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट Video में ऐसे किसी टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।